हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे chocolate biscuit dessert. ये देखने में जितना टेम्पटिंग है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बनकर तैयार हो जाता है। ना chocolate, ना क्रीम, ना कंडेंस्ड मिल्क और ना ही मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया था। तो चलिए आसान सी रेसिपी है, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ मारी बिस्किट्स लिए हैं। ये टोटल 45 टू 50 बिस्किट्स होंगे। ये फीका होता है बिस्किट, तो ये ऑप्शन अच्छा है। इसको ना आपने थोड़ा सा तोड़ लेना है, तो रफली तोड़ लें, बड़े छोटे जैसे भी अनइवन पीसेस में तोड़ लें और इसको हमने एक बोल में ऐड करते जाना है। तो यहाँ देखिए सब कुछ मैंने तोड़ लिया है और इसको अब हम एक साइड में रख देते हैं। दूसरी तरफ मैंने गैस पर एक सॉस पैन चढ़ा दिया है। हम chocolate सॉस बना के तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक कप पानी ऐड कर लिया है। तो ये ढाई सौ एम एल पानी है, पाव लीटर। इसमें हम ऐड कर देंगे आठ टेबलस्पून चीनी, चार टेबलस्पून अनस्वीटेंड कोको है ये, हर्शीज़ का इस्तेमाल किया था, एक टीस्पून वेनीला एसेंस। गैस का फ्लेम मैंने अभी ऑन करा है और इसको बहुत अच्छे से आपने मिक्स करते जाना है। अगर आप बीच में छोड़ देंगे ना तो इसके बड़े-बड़े गांठें पड़ जाएंगी। गैस का फ्लेम मैंने हाई किया है और ये देखिए सब कुछ मेल्ट हो गया है इसके अंदर, इसके कोई लम्ब्स नहीं दिखाई दे रहे हैं। आपने गैस का फ्लेम लो कर लेना है ताकि ये उबल कर बाहर नहीं गिरे। एक टीस्पून मैंने इंस्टेंट नेस्कैफ़े ऐड करा है। आप चाहें तो स्किप कर दें, लेकिन इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो तीन से चार मिनट कुक कर लेना है। बीच-बीच में गैस का फ्लेम हाई करते रहें ताकि ये उबल कर जो है गाढ़ा हो जाए जल्दी से। तो तीन से चार मिनट बाद जब ऐसे हो जाए ना कुछ टेक्सचर, बहुत ज़्यादा हमने गाढ़ा नहीं करना है, फ्लेम ऑफ करके इसको हम साइड में रख देंगे। इस गरम-गरम सॉस को हमने पोर कर लेना है बिस्किट्स के ऊपर। इसको हमने धीरे-धीरे मिक्स कर लेना है। शुरुआत में आपको ऐसा लगेगा कि नीचे काफ़ी सिरप जमा हो गया है, तो उसको अच्छी तरह से आप मिक्स करते रहें। बहुत ज़ोर-ज़ोर से मिक्स नहीं करना है कि बिस्किट्स बिल्कुल मैश ही हो जाएं इसके अंदर। बिल्कुल आराम से कर लें। जैसे जैसे आप मिक्स करेंगे बिस्किट्स अपने अंदर जो है सिरप को सोक कर लेगा और फिर ये धीरे-धीरे गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल ही इसने सोक कर लिया है। जब मिक्सचर ऐसे हो जाए ना तो आपने इसको एक डिश के अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। डिश को मैंने नीचे से ग्रीस नहीं करा था, बस ऐसे ही ऐड कर लें इसको। ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर लें हर तरफ किनारे पर, और स्प्रेड करने के बाद ऊपर से इसका जो सरफेस है ना वो आपने इस तरह से प्रेस करते हुए उसको अंदर इवन कर लेना है ताकि अच्छी तरह से वो सेट हो जाए उसमें। तो बस इसको थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रख देते हैं। जब तक ये सेट हो जाता है ना तब तक हम इसके ऊपर की क्रीम बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने वही सॉस पैन फिर से चढ़ा दिया है गैस के ऊपर और इसमें हम अब ऐड करेंगे एक कप दूध। तो ये टोटल पाव लीटर दूध है। फुल क्रीम मिल्क का इस्तेमाल किया था मैंने, आप दूध कोई भी ले सकते हैं इस रेसिपी के लिए। गैस का फ्लेम अभी ऑन किया है मैंने और इसमें हम ऐड करेंगे छः टेबलस्पून यानी कि वन थर्ड कप चीनी।
इसके साथ मैंने फोर टेबल स्पून अनस्वीटेंड हर्शीज़ का कोको पाउडर लिया था, वो ऐड करा है। एक टीस्पून ऐड करेंगे वेनीला एसेंस फ्लेवर के लिए और थोड़ा सा मिक्सचर को गाढ़ा करने के लिए दो टेबल स्पून ऐड किया था मैदा। फ्लेम अभी ऑन ही है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहे इसको ताकि इसमें लम्प्स नहीं पड़े। और ये देखिए धीरे धीरे इसमें उबाल आने लगेगा, मिक्सचर बिल्कुल ही गाढ़ा सा हो गया है। इस स्टेज पे सबसे पहले फ्लेम बिल्कुल लो कर ले, वरना नीचे लगने लगेगा ये। जब ये उबलने लगे तो दो टेबल स्पून बटर ऐड किया है और इसको बहुत अच्छे से बीट करते रहे। कुछ देर के बाद ये इस तरह से इसमें एक शाइन आ जाएगा और ये इस तरह से स्मूथ सा हो जाएगा। बस गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर लिया है और यही सिरप, ये चॉकलेट क्रीम जो हमने बनाई है, ये हमने इसके ऊपर पोर कर लेना है। हर तरफ से स्प्रेड कर ले किनारों किनारों पर। इसको थोड़ा सा मैंने इस तरह से ऊपर से स्प्रेड करके इवन कर लिया था, क्योंकि अभी गरम गरम है तो अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाता है। और फिर ऊपर से मैंने ये कोको पाउडर इस तरह से स्प्रिंकल कर लिया है। इससे ये देखने में अच्छा लगता है। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट है, नट्स है, वॉलनट है, या फिर आप चॉकलेट के छोटे छोटे पीसेस करके, या फिर आप बिस्किट्स के पीसेस करके भी इसके ऊपर डेकोरेट कर सकते हैं। तो बस इसको अभी हम फ्रिज में रख देते हैं। कम से कम आधा घंटा मैंने सेट कर लिया था। ये देखिए नीचे फ्रिज में रखा था, ऊपर से अच्छे से सेट हो गया है। तो इसको अब हम कट कर लेते हैं। आप चाहें तो नाइफ़ से इस तरह से कट्स लगा लें इसके ऊपर। साइड से भी थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे इसको नाइफ़ से इस तरह से, और फिर आपने इसको स्क्रेप करते हुए निकाल लेना है। तो अच्छी तरह से बेस पे ले जाएं और स्क्रेप करके इसको निकाल लें ताकि बेस पर से अच्छे से निकल आए। तो ये देखिए परफेक्ट इसके पीसेस निकल कर तैयार हुए हैं। इसका टेक्सचर मैं आपको अंदर से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए ये बहुत ही क्रीमी है, रिच है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। लग रहा है ना टेम्पटिंग? तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। तो हमेशा की तरह रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.